हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PS digital education पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जनसंख्या 2011 के आंकड़ों को आज हम लोग एक ट्रिक के माध्यम से हम लोग जानने वाले हैं। दोस्तों, जनसंख्या से संबंधित हर एक परीक्षा में यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं और ये टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग होता है और बड़े आसानी से याद भी हो जाता है दोस्तों। लेकिन कब तक याद होता है? जब तक हम लोग कह सकते हैं कि बुक को अपने पढ़ते हैं या अपने नोट्स को पढ़ते हैं तब तक तो हमें याद रहता है। ज्यों ही अपने नोट्स बुक को बंद करते हैं या किताब को बंद करते हैं, ये इसके बाद हमें लगता है याद तो चीज़ें हैं लेकिन ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा पहले स्थान पे था, कौन सा दूसरे स्थान पे चला गया। तो ये काफ़ी हमको कह सकते हैं, आप सभी लोगों को क्या करता है, कंफ्यूज करता है। तो क्योंकि ये डेटाबेस चीज़ें होती हैं दोस्तों, और डेटाबेस चीज़ें जो होती हैं कह सकते हैं कि काफ़ी कंफ्यूज करती हैं। तो दोस्तों, इससे मैंने ट्रिक के माध्यम से आप लोगों के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। तो देखिएगा आप लोगों को ट्रिक के माध्यम से कितनी आसानी से याद भी हो जाएगा और एग्ज़ाम में इससे आपको काफ़ी सहायता भी मिलेगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी अच्छे ट्रिक मैंने बताए हैं और बड़े आसान से ट्रिक हैं और आपको बड़े आसानी से याद भी हो जाएँगे। ठीक है, तो सबसे पहला जो ट्रिक है दोस्तों जनसंख्या में हम लोग देखेंगे जन अधिकतम जनसंख्या वाले राज्य। ठीक है, अधिकतम जनसंख्या वाले राज्य को किस प्रकार से हम ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं, इसे आज आइए हम आपको बताते हैं बड़े आसानी से। दोस्तों तो देखिए यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कि अधिकतम जनसंख्या वाले राज्य, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि अधिकतम जनसंख्या वाले पाँच ऐसे राज्य कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हमारा जो आता है अधिकतम जनसंख्या वाले राज्यों के अंतर्गत उत्तर प्रदेश आता है, महाराष्ट्र आता है, बिहार आता है, पश्चिम बंगाल आता है, आंध्र प्रदेश आता है। तो दोस्तों अब इसे हम ट्रिक के माध्यम से कैसे याद करेंगे, जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा दोस्तों, ट्रिक मैंने यहाँ पे बनाया है जो उमा बीबी अंधी है। कितना इंटरेस्टिंग ये ट्रिक है, देखिए कितना मज़ेदार ट्रिक है। उमा बीबी बीबी अंधी है, इसे कोई भी याद कर सकता है। अधिकतम जनसंख्या वाले राज्यों की ट्रिक क्या है, उमा बीबी अंधी है। क्या है, उमा बीबी अंधी है। इस तरह की जो ट्रिक है काफ़ी अच्छे तरीके से याद हो जाते हैं क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होते हैं। तो दोस्तों इस ट्रिक के माध्यम से देखिए कैसे हम लोग इस पाँचों राज्यों को याद करेंगे जो कि अधिकतम जनसंख्या वाले राज्य हैं, यानी कि अधिकतम जनसंख्या को हम लोग अवरोही क्रम में कैसे देखेंगे, यानी कि पहले आ, आ, जो है कि बढ़ता हुआ, फिर इसके बाद घटता हुआ, इससे घटता हुआ, जिससे हम लोग अवरोही क्रम कहते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला राज्य कौन है, हमारा उत्तर प्रदेश। तो देखिए उमा बीबी अंधी है, तो उमा में से हमने उ लिया तो क्या बन गया, उत्तर प्रदेश बन गया। इसके बाद माँ बचता है तो माँ से देखिए महाराष्ट्र बन गया। बी बचता है दोस्तों तो बी से हम हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे आपका बिहार बन गया। इसके बाद देखिए जो आपका दूसरा बी बच रहा है इसमें, दूसरे बी से आप देखेंगे तो क्या बन जाएगा, बंगाल। इसे आप लोग पश्चिम बंगाल के नाम से याद कर सकते हैं, या बंगाल भी याद किए रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, बी से दूसरे बी से पश्चिम बंगाल, और आपका अंधी से क्या हो जाएगा दोस्तों, अंधी से हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। क्या हो जाएगा, अंधी से आंध्र प्रदेश हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका अधिकतम जनसंख्या वाले राज्यों को किस तरह से ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं, ठीक है। है को आप छोड़ दीजिएगा, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा उमा बीबी अंधी अधिकतम जनसंख्या वाले राज्य, ठीक है, यानी कि उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश। उ से हो गया उत्तर प्रदेश, म से हो गया महाराष्ट्र, बी से हो गया बिहार, दूसरे बी से हो गया बंगाल यानी पश्चिम बंगाल, और अंधी से हो गया आपका आंध्र प्रदेश। कितना आसान था, उमा बीबी अंधी है। तो आप लोग इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। वैसे मैं आप लोगों को ये जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम पे, ठीक है। इसके बाद दूसरा ट्रिक देखते हैं हम लोग दोस्तों किस प्रकार से है। दूसरा ट्रिक जो है यह है आपका न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य, ठीक है। क्या है, न्यूनतम जनसंख्या वाला राज्य। अब देखिए न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य में पहले कौन कौन से राज्य हैं, सिक्किम है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है, गोवा है और नागालैंड है। अब इसे ट्रिक के माध्यम से कैसे याद करेंगे, ट्रिक देखिए क्या है, इसकी ट्रिक है सीमा आप गाना गाइए। कितना आसान, सीमा आप गाना गाइए न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य, सीमा आप गाना गाइए न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य, ठीक है। तो देखिए सी से क्या बना हमारा, सिक्किम बन गया। फिर इसके बाद क्या है, मी है, मी से क्या बना हमारा, मिजोरम बन गया। फिर इसके बाद देखिए मिजोरम हो गया। आ से देखिए क्या बना, ठीक है, आ से हमारा क्या बना, अरुणाचल प्रदेश बना, अरुणाचल प्रदेश हो गया। गा से क्या बना, हम गोवा कर सकते हैं, गोवा बन गया। ना से क्या बना, नागालैंड, नागालैंड हो गया। यानी कि सीमा आप गाना गाइए न्यूनतम जनसंख्या वाले, यहाँ पे जनसंख्या कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है, जनसंख्या वाला राज्य हो गया, ठीक है। तो याद करिए न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, नागालैंड। ट्रिक क्या है, सीमा आप गाना गाइए, सी से सिक्किम, मी से मिजोरम, आ से अरुणाचल प्रदेश, गा से गोवा, ना से नागालैंड हो गया। चलिए अगला ट्रिक को देखते हैं हम लोग। अगला ट्रिक देखिए दोस्तों क्या है। अगला ट्रिक मैंने आप लोगों के लिए बनाया है दोस्तों। देखिए ये जो ट्रिक है दोस्तों काफ़ी अच्छी ट्रिक है, कह सकते हैं, बड़ी मज़ेदार ट्रिक है कि बहुत टफ नहीं है, क्योंकि जो आम बोलचाल में होती है इस तरह की भाषा को मैंने सेट किया है। तो देखिए अधिकतम जन घनत्व, अब तक हमने अधिकतम जनसंख्या वाले राज्यों को देखा, न्यूनतम जनसंख्या वाले राज्य को देखा, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या देखेंगे, अधिकतम जन घनत्व। इन दोनों में फ़र्क होता है दोस्तों, जनसंख्या और जन घनत्व में, ठीक है। तो जन घनत्व वाले राज्य देखेंगे अधिकतम वाले। तो सबसे पहले कौन सा राज्य आता है अधिकतम जनसंख्या वाले राज्यों के अंतर्गत? बिहार आता है, दूसरे नंबर पश्चिम बंगाल, तीसरा केरल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। अब इसके लिए क्या ट्रिक है देखिए, बीबी के उत्तर हैं, कितना अच्छा, बीबी के उत्तर हैं। अधिकतर देखिए ये लड़कों के लिए कितना आसान हो जाता है, लेकिन लड़कियां भी याद कर सकती हैं, ऐसी बात नहीं, बीबी के उत्तर हैं, ठीक है। बीबी के क्या उत्तर है भाई, देखते हैं। देखिए बी से हो गया बिहार, हो गया ना, यहाँ पे आप देखेंगे बी से क्या बन रहा है, बिहार बन रहा है, ठीक है। फिर दूसरे बी से आपका पश्चिम बंगाल बन रहा है, के से आपका केरल बन जा रहा है, ऊ से आपका उत्तर प्रदेश बन गया है, है से आप हरियाणा बना सकते हैं। देखिए ट्रिक एकदम सेम, मतलब उसी आ, वही शब्द नहीं है, लेकिन आपका देखिए कितना सेट हो रहा है, आसानी से याद कर सकते हैं। तो क्या है अधिकतम जन घनत्व वाले राज्यों के अंतर्गत बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। ट्रिक क्या है, बीबी के उत्तर है, बी से बिहार, दूसरे बी से पश्चिम बंगाल, के से हो जाए केरल, उत्तर से उत्तर प्रदेश, है से हरियाणा। हो गया ना, याद हो गया। शॉर्ट स्क्रीन शॉट ले लीजिए। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। इसके बाद देखिए न्यूनतम जनघनत्व वाले राज्य। अब तक हमने अधिकतम देखा, अब क्या देखेंगे न्यूनतम। देखिए न्यूनतम में कौन कौन से पहले राज्य आते हैं, उत्तर प्रदेश आ जाएगा, ठीक है, मिजोरम आ जाएगा, सिक्किम आ जाएगा, नागालैंड आ जाएगा, हिमाचल प्रदेश आ जाएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है दोस्तों, यहाँ से थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, आप लोग इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका जो है उत्तर प्रदेश नहीं होना चाहिए, यहाँ पर का यहाँ जो है फर्स्ट नंबर पे आपका जो होना चाहिए, फर्स्ट नंबर पे याद कर लीजिएगा आप लोग, अरुणाचल प्रदेश होना चाहिए। क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। तो आप लोग इसे याद कर लीजिएगा, यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग में से मिस्टेक है, बाकी सभी चीज़ें इसमें सही है। तो न्यूनतम जन घनत्व वाले राज्यों के अंतर्गत सबसे पहले जो हमारा राज्य आता है वह अरुणाचल प्रदेश आता है, दूसरा मिजोरम आता है, तीसरा सिक्किम आता है, चौथे पे नागालैंड आता है, पांचवें पे जो आता है आपका हिमाचल प्रदेश। देखिए अब इसे कैसे आप याद करेंगे, इसके लिए क्या ट्रिक है, तो इसके लिए एकदम आसान से ट्रिक है कि भाई आम, आम से नहीं, आम से नहीं, क्या है भाई, नहीं कहते हैं आम, आम तो आम से नहीं, नहीं भैया आम से नहीं, ठीक है। तो आम से नहीं ये ट्रिक हो गई दोस्तों। तो अब देखिए क्या हो जाएगा, आ से अरुणाचल प्रदेश हो गया, पहला हमारा हो गया, ठीक है। दूसरे से म से आपका मिजोरम हो गया, यहाँ पे जो मिजोरम है। इसके बाद से से क्या है, सिक्किम है, तो सिक्किम देखिए यहाँ पे हो गया। ना से क्या है, नागालैंड है, नागालैंड हो गया। ही से क्या हो जाएगा हमारा हिमाचल प्रदेश, जो कि हिमाचल प्रदेश है। दोस्तों ये पांच जो राज्य हैं, कोई एक राज्य होता तो याद करना आसान होता, क्योंकि पांच पांच राज्यों को हमको याद करना आवश्यक होता है, ठीक है। तो ये पांच राज्यों का जो है दोस्तों अनुसार मैंने जो है ट्रिक बनाया था आप लोगों के लिए। मुझे लगता है कि ज़रूर से आप लोगों को पसंद आएगी। आप लोग एक बार इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एक बार देखिएगा, दो बार देखिएगा, हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट बना लीजिए, ठीक है, भविष्य में आपके काम आएगा, ठीक है। सभी एग्जामों में यहाँ से प्रश्न बनते हैं। मुझे लगता है इस ट्रिक को आप एक बार याद कर लेते हैं अच्छे तरीके से तो कभी भी यहाँ से प्रश्न आपके गलत नहीं होंगे, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी आप लोग ज़रूर से बताइएगा। तो मुझे लगता है कि अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें एक अलग टॉपिक पर आप लोगों के लिए मैं ट्रिक बनाऊंगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद।